हेलो, आज की वीडियो में हम करेंगे doctrine of privity of contract, अनुबंध से संबंध का सिद्धांत। इसका मतलब समझ लेते हैं क्या है। Doctrine of privity of contract means the legal relationship subsisting और एग्जिस्टिंग, मतलब कि एग्जिस्ट करता है कोई relationship between the parties to the contract. तो doctrine of privity of contract की जो पार्टीज हैं Contract की, उनके बीच में एक लीगल रिलेशनशिप बन जाता है कि जब दो पार्ट दो लोग हैं और वो Contract करने की आ, उनकी इंटेंशन है तो Contract में एंटर होते हैं, और जब उनकी कॉमन इंटेंशन है तो उनका एक जो है वो एक लीगल रिलेशनशिप बन जाता है <coughs> जिसके लिए उन्होंने जो है वो म्यूचुअली एग्री करके जो है टर्म्स एंड कंडीशन जो भी Contract की हैं उसको एक्सेप्ट करते हुए एक Contract बनाया है। और जैसे ही वो Contract बन जाता है, privity of contract जो है वो एग्जिस्ट हो जाती है। जैसे ही Contract हो जाता है तो privity of contract जो है वो एग्जिस्टेंस में आ जाती है। एंड privity of contract का मैंने क्या मतलब बताया कि it is a legal relationship between the parties of the contract, की जो पार्टीज ऑफ the contract हैं उनके बीच में एक लीगल रिलेशनशिप बन जाता है। तो ये जो privity of contract की हम बात कर रहे हैं, इसका क्या प्रभाव है, क्या आ, मतलब है इसका, तो इसके क्या इफेक्ट्स होते हैं। तो इसके क्या इफेक्ट हैं, पहला इफेक्ट क्या है कि on the only the parties to the contract can sue each other, कि सिर्फ जो पार्टीज हैं Contract की वही एक दूसरे को, स्यू का मतलब है केस फाइल करना, कि एक एक दूसरे के ऊपर वो केस फाइल कर सकती हैं। मुकदमा दायर करना जिसको हम कह सकते हैं hindi में, स्यू का मतलब कि मुकदमा दायर करने का जो है वो अधिकार सिर्फ उन्हीं को है जो उस Contract की पार्टीज हैं, वही जो है वो केस फाइल कर सकती हैं, एक पार्टी दूसरे के ऊपर या दूसरी पहले के ऊपर। Then a stranger to the contract can not sue a party to the contract, की जो एक स्ट्रेंजर टू द Contract मतलब कि जो Contract के लिए स्ट्रेंजर है, अजनबी है। अजनबी का मतलब कि who is not the part of the contract, की जो Contract का पार्ट नहीं है वो जो है किसी भी पार्टी को जो है Contract की पार्टी को स्यू नहीं कर सकता। फॉर एग्जांपल कि ए और बी के बीच में Contract हुआ है, अगर बी अपने प्रॉमिस को पूरा नहीं कर रहा है तो उसके ऊपर केस ए फाइल कर सकता है, ना कि जो सी कोई थर्ड पर्सन है वो जो है वो बी के ऊपर केस फाइल कर दे कि आपने अपना प्रॉमिस पूरा नहीं किया। तो अगर प्रॉमिस पूरा नहीं किया तो उसको प्रॉमिस पूरा करवाने के लिए ए फोर्स कर सकता है। इसी तरह से अगर ए और बी के बीच में प्रॉमिस हो गया, अब ए जो है अपने प्रॉमिस को पूरा नहीं कर रहा, अगर प्रॉमिस को पूरा नहीं कर रहा तो बी जो है वो ए के ऊपर केस फाइल कर सकता है, बी जो है वो ए, ए के ऊपर केस फाइल कर सकता है कि आपने अपना प्रॉमिस पूरा नहीं किया और आपके जो भी प्रॉमिस बनता है उसको आप पूरा करें। तो बट कोई थर्ड पार्टी, कोई सी डी, कोई ई एफ जो है जो Contract का पार्ट नहीं है, वो पर्सन जो है वो ए को फोर्स नहीं कर सकता है, ए के ऊपर केस फाइल नहीं कर सकता कि जी आपने जो है अपना Contract के अंदर जो है अपने प्रॉमिस को पूरा नहीं किया है। तो this is privity of contract की कहने का मतलब कि लीगल रिलेशनशिप जो है वो सिर्फ लीगल रिलेशनशिप हो जाएगा, जो पार्टीज हैं Contract की जो पार्टीज हैं उनके बीच में आपस में एक लीगल रिलेशनशिप बन जाता है। बट उसका क्या इफेक्ट है कि सिर्फ जो पार्टीज हैं Contract की वही एक दूसरे के ऊपर केस फाइल कर सकती हैं और कोई थर्ड पार्टी जो है उसमें जो, जो कि Contract का हिस्सा नहीं है, Contract का पार्ट नहीं है, वो केस फाइल नहीं कर सकती। ठीक है, तो आगे हम पढ़ते हैं अभी इसके बारे में। तो ये जो हमने बताया आपको कि इसमें जो है सिर्फ वही पार्टी जो है वो कोर्ट में केस फाइल कर सकती है जो Contract का हिस्सा है। जो स्ट्रेंजर है Contract के लिए, Contract के लिए अजनबी है, Contract का पार्ट नहीं है, वो दूसरी पार्टी के ऊपर, किसी भी पार्टी के ऊपर जो है वो केस, आ, केस फाइल नहीं कर सकता। तो इसकी कुछ एक्सेप्शंस हैं, कुछ अपवाद हैं। <clears throat> ये जो हमारा privity of contract का सिद्धांत है इसकी कुछ एक्सेप्शंस हैं। एक्सेप्शंस में सबसे पहला है ट्रस्ट और चार्ज। जब कोई अनुबंध जो है वो ट्रस्ट संबंधी हो, भरोसे संबंधी हो, विश्वास संबंधी हो, तब जो है ये privity of contract यानी कि Contract, इसकी एक्सेप्शंस का, एक्सेप्शंस का मतलब है कि वो पार्टी जो कि Contract का पार्ट नहीं है, Contract का हिस्सा नहीं है, वो भी जो है वो केस फाइल कर सकती है प्रॉमिस ना पूरा करने पर। तो उसकी कुछ एक्सेप्शंस हैं। इसमें पहला है हमारा ट्रस्ट और चार्ज। ट्रस्ट और चार्ज की भरोसे वाली बात है, कोई विश्वास संबंधी बात है। तो जैसे मान लो एक्स ने जो है वो पार्सल किया वाई के लिए, एक्स ने जो है वो इंश्योर्ड पार्सल जो है वो वाई के लिए भेजा। अब वाई के लिए भेजा, अगर पार्सल जो है वो गुम हो जाता है, पार्सल गुम हो जाता है, तो वाई जिसके लिए भेजा गया था वो पर्सन जो है पोस्ट ऑफिस के ऊपर केस फाइल कर सकता है। एक्स ने भेजा था, भेजने वाला कौन था? एक्स था, बट <clears throat> भेजा किसके लिए गया था? वाई के लिए इंश्योर्ड पार्सल भेजा गया था। और एक्स ने जो है वो पार्सल किया कैसे? पोस्ट ऑफिस के थ्रू। बट जो है वो पोस्ट ऑफिस वालों से अगर वो पार्सल गुम हो जाता है तो वाई जो कि उस, क्योंकि एक्स ने तो पोस्ट ऑफिस वालों को दिया था, बट वाई कोई पार्टी नहीं है बीच में, बट एक्स ने जो है वो भरोसा रखते हुए पोस्ट ऑफिस के ऊपर जो है वो पार्सल जो है वो वाई के लिए भेजा था। तो बट अगर वाई को नहीं मिलता है, पार्सल लॉस हो जाता है, तो वाई भी जो है पोस्ट ऑफिस के ऊपर केस फाइल कर सकता है कि एज अ ट्रस्टी जो है, एज अ एड्रेसी जो है उसका पार्सल पे हक है और उसको नहीं मिला है तो इसलिए वो पोस्ट ऑफिस के ऊपर केस फाइल कर सकते हैं। देन एक्नॉलेजमेंट और एस्टॉपल, एक्नॉलेजमेंट और एस्टॉपल। एक्नॉलेजमेंट और एस्टॉपल का मतलब है कि जब कोई पर्सन जो है वो किसी को शो करता है कि जी मैं ये हूँ या इसका एजेंट बन के काम कर रहा हूँ, और इस तरह से वो Contract में एंटर हो जाते हैं, तो कहने का मतलब कि वो बाद में उस बात को मना नहीं कर सकते। उस चीज़ के लिए जो है वो एक जिन्होंने जिसको उन्होंने एक्नॉलेज कर लिया, जिस चीज़ को उन्होंने मान लिया है, दूसरी पार्टी को शो किया है कि ऐसा है, तो बाद में उस चीज़ के लिए वो मना नहीं कर सकते। फॉर एग्जाम्पल कि एक किराएदार है और उसने जो है अपना एक आगे जो है सब टेनेंट रखा हुआ है और किराएदार ने आगे एक किराएदार रख लिया, सब टेनेंट रख लिया और आपस में दोनों लोग जो है वो एग्री हो गए कि जो है वो जो जो किराएदार ने आगे किराएदार रखा था, जो सब टेनेंट है वो सब टेनेंट जो है वो डायरेक्टली जो है लैंडलॉर्ड को, मालिक को जो है किराया पे करेगा और ऐसा उन्होंने आपस में एग्रीमेंट कर लिया। तो दोनों एग्री हो गए, बट अब जो है वो कुछ समय के बाद जो है वो रेंट पे करना बंद हो गया। रेंट पे करना बंद हो गया तो जो है जो उसका मकान का या जो भी प्रॉपर्टी का मालिक था, तो उस लैंडलॉर्ड ने जो है वो केस कर दिया डायरेक्टली जो है वो उस सब टेनेंट के ऊपर। तो सब टेनेंट ने कहा कि जी मैं तो इसका पार्टी का, इसका मतलब कॉन्ट्रैक्ट का हिस्सा ही नहीं हूँ, तो जो रेंट देने की जिम्मेवारी है वो तो किराएदार की है, वो तो टेनेंट की है। बट कोर्ट ने डिसाइड किया कि जो सब टेनेंट है उसने जो है अपने आप को एक एजेंट की फॉर्म में रिप्रेजेंट किया था कि वही जो है उस प्रॉपर्टी का इस्तेमाल कर रहा है और डायरेक्टली जो है वो लैंडलॉर्ड को पेमेंट कर रहा है, तो उसमें जो है privity of contract का कोई मैटर नहीं है और जो सब टेनेंट है उसकी ड्यूटी है कि वो जो है लैंडलॉर्ड को पेमेंट करेगा। तो यानी कि अगर आप किसी को एक्नॉलेज कर देते हैं तो उस चीज़ को आप बाद में मना नहीं कर सकते। देन मैरिज सेटलमेंट्स, पार्टीशंस और अदर फैमिली अरेंजमेंट्स, कि अगर जो है कोई फैमिली अरेंजमेंट्स का है, मैरिज सेटलमेंट के से रिलेटेड इश्यूज हैं, तो उन केसेस में भी जो है वो privity of contract एग्जिस्ट करता है। फॉर एग्जांपल कि जो है एक पिता है और उस पिता ने जो है अपनी सारी की सारी प्रॉपर्टी जो है अपने दो बेटों के बीच में बांट दी, बट उन दो बेटों को कहा है कि आप जो है एक सर्टेन फिक्स्ड मंथली अलाउंस जो है वो अपनी बहन को यानी कि उस पर्सन की बेटी को जो है वो पे करेंगे। तो दोनों सन, दोनों बेटे जो है वो एग्री हो गए कि जी हम जो है वो उसको पे करेंगे, बट कुछ समय के बाद उन्होंने जो है वो अलाउंस पे करना बंद कर दिया। तो उसके बाद जो है वो अलाउंस पे बंद पे करना बंद कर दिया, तो सिस्टर ने जो है वो केस फाइल कर दिया कि जो दोनों भाई हैं उन्होंने अपने प्रॉमिस को पूरा करना जो है वो बंद कर दिया है। तो कोर्ट ने डिसाइड किया कि जो है वो दोनों भाइयों की को जो है वो अलाउंस, जो मंथली अलाउंस कहा गया था उनके फादर ने जो उनको प्रॉपर्टी दी थी वो इसी शर्त पर दी थी कि वो उनको मंथली अलाउंस पे करेंगे। तो वो जो सिस्टर थी वो that was not the party of the contract, contract की पार्टी नहीं थी, बट फिर भी जो है वो उस प्रॉमिस को एनफोर्स करवा सकते हैं। तो ये फैमिली अरेंजमेंट्स के जो केसेस हैं उसमें जो है अगर वो पर्सन जो है उस कॉन्ट्रैक्ट का पार्ट नहीं भी है, हिस्सा नहीं भी है, तब भी जो है वो प्रॉमिस पूरा करवाने के लिए आ, केस फाइल कर सकते हैं अगर वो कॉन्ट्रैक्ट उनसे रिलेटेड है। और इसमें एक काफ़ी फेमस केस है ख्वाजा मोहम्मद वर्सेस हुसैनी बेगम का। किसका? ख्वाजा मोहम्मद वर्सेस हुसैनी बेगम। उसमें क्या था कि जो है आ, दो फादर्स थे, एक की जो है वो Minor डॉटर थी और एक का एक Minor सन था। तो उन्होंने जो है वो एग्री किया कि दोनों की शादी करा देते हैं, लड़का और लड़की की दोनों की शादी करा देते हैं। तो उसके बदले में जो है ये कंडीशन लगाई, लड़की के पिता ने ये कंडीशन लगाई कि जो लड़के का पिता है वो अपनी डॉटर इन लॉ को जो है मंथली जो है वो कुछ अमाउंट पे करेगा फॉर खर्चा पानदान। उसमें नाम दिया गया था कि खर्चा पानदान यानी कि बीटल बॉक्स के लिए जो है वो कुछ मंथली जो है उसको पेमेंट की जाएगी। तो उसके बाद क्या है कि जो लड़की का पिता था उसकी डेथ होगी। लड़की के पिता की डेथ होने के बाद जो है वो लड़के के पिता ने जो है वो अपनी डॉटर इन लॉ को, अपनी बहू को जो है वो अमाउंट पे करना बंद कर दिया। अमाउंट पे बंद कर, करना बंद कर दिया तो वो उस उसकी बहू ने जो है यानी कि एक्स की जो डॉटर थी उस डॉटर ने जो है, या कह लो कि जो लड़के का पिता है उसकी बहू ने आ, अपने फादर इन लॉ के ऊपर केस कर दिया कि जी है मेरे को इन्होंने ये जो खर्चा है पानदान के जो एग्रीमेंट हुआ था वो अमाउंट पे करनी बंद कर दी है। तो कोर्ट ने डिसाइड किया कि जो है ये एक फैमिली सेटलमेंट का मैटर है और beneficiary as a beneficiary of trust जो है वो स्ट्रेंजर टू द contract होने के बावजूद भी जो है उसको वो अमाउंट मिलनी चाहिए। तो इस तरह से मैरिज सेटलमेंट के पार्टीशंस के केस में क्या है कि अगर वो जो है Contract का हिस्सा नहीं भी होते तब भी जो है उनको वो केस को एनफोर्स कराने के लिए स्यू कर सकते हैं। ख्वाजा मोहम्मद वर्सेस हुसैनी बेगम का केस मैंने बताया था, दोबारा से रिपीट कर देता हूँ, शायद से कुछ क्लैरिटी ना आ, ना आ पाई हो। तो उसमें क्या था कि एक्स और वाई के बीच में Contract हुआ था। क्या हुआ था, जो फादर्स थे उनके बीच में Contract हुआ था। मान लो कह लो कि एक्स जो है वो लड़की का पिता है और वाई जो है लड़के का पिता है, तो एक्स और वाई के बीच में Contract हुआ था। तो उसमें क्या है कि उन्होंने जो है अपने लड़का लड़की की शादी करने के लिए तैयार हो गए, बट एक्स ने कहा कि जो लड़की का पिता था उसने कहा कि वाई जो है अपनी बहू को यानी कि एक्स की बेटी को जो है जो भी अमाउंट है वो एज अ खर्चा है पानदान जो है वो पे करेगा। तो Contract हुआ था किसके बीच में, फादर्स के बीच में, बट कि पेमेंट किसको मिलनी थी, उसकी जो है वो लड़की को मिलनी थी। तो लड़की को पेमेंट मिलनी बंद होगी शादी के बाद, जो है उसके फादर इन लॉ ने जो है वो पेमेंट करनी बंद कर दी क्योंकि लड़की के पिता की डेथ हो गई थी। तो उसके बाद जो है उसके ससुर ने जो है वो पेमेंट करनी बंद कर दी, तो वो लड़की जो है वो कोर्ट में चली गई। तो कोर्ट ने डिसाइड किया था कि उसको पेमेंट मिलनी चाहिए, बेशक वो Contract का हिस्सा नहीं है, Contract के लिए वो स्ट्रेंजर है, बट फिर भी जो है वो उसको एनफोर्स करवा सकती है। Then covenants attached with land, की कोई जो है स्पेशल जो लैंड है uh, उस लैंड के साथ जो है कुछ स्पेशल एग्रीमेंट्स हैं या कुछ और चीज़ें अटैच्ड हैं, तो वो भी साथ में जो है वो जिसने भी उस लैंड को या उस प्रॉपर्टी को एक्वायर किया उसको वो चीज़ें जो है वो पूरी करनी पड़ती हैं। फॉर एग्जांपल कि मान लो ए ने जो है वो कोई पीस ऑफ लैंड बी को बेच दिया, क्या किया, ए ने कोई पीस ऑफ लैंड बी को बेच दिया, और जो ऐसी लैंड जो उसने बेची वो लैंड बेचने पे जो है क्या था कि उसमें कोई ऐसा उस लैंड के साथ अटैच था कि उसमें कुछ जैसे गवर्नमेंट की कुछ फैसिलिटीज़ वो यूज़ कर रहे थे, तो उस लैंड की फैसिलि उस फैसिलिटी को, गवर्नमेंट की फैसिलिटी को यूज़ करने के लिए उनको यह था कि कुछ सर्टेन अमाउंट जो है उन्हें <clears throat> उस फैसिलिटी को यूज़ करने के बदले में पे करनी थी। तो बी ने जिसने वो लैंड खरीदी थी उसने जो है वो एनुअल पेमेंट जो है वो मे करने पे करने से मना कर दिया कि उसके और गवर्नमेंट के बीच में कोई कॉन्ट्रैक्ट नहीं हुआ है। तो कोर्ट ने डिसाइड किया कि जो इस तरह के जो लैंड से रिलेटेड जो है वो अटैचमेंट्स हैं या एग्रीमेंट्स हैं वो आपको पूरे करने पड़ेंगे। दैट मीन्स कि आपने बेशक गवर्नमेंट के साथ जो है वो फर्दर कोई कॉन्ट्रैक्ट किया है या एग्रीमेंट किया है, नहीं किया है, उससे कोई लेना देना नहीं है, बट जो लैंड है उसके लिए जो पहले से जो डिसाइडेड है कि इस लैंड को यूज़ करने वाला पर्सन जो है ये गवर्नमेंट फैसिलिटी इस्तेमाल करने के बदले में इतनी पेमेंट करेगा, तो वो आपको पेमेंट करनी पड़ेगी। तो that is covenants attached with land, कि लैंड के साथ जो है कुछ अटैचमेंट्स हैं तो उसके लिए वो साथ ही चीज़ें जो है वो साथ ही साथ जो है वो लैंड के ट्रांसफ़र होने के साथ ही वो चीज़ें भी साथ में ट्रांसफ़र हो जाती हैं, और जो पर्सन वो उस लैंड को एक्वायर कर रहा है वो उसको पूरा करने के लिए बाउंड होता है। देन नेक्स्ट है contracts entered through an agent. Agent क्या होता है? एजेंट कॉन्ट्रैक्ट ऑफ एजेंसी होती है। वैसे इसके बारे में हम ज़्यादा जब कॉन्ट्रैक्ट ऑफ एजेंसी करेंगे तब उसके बारे में ज़्यादा डिटेल में करेंगे, बट एजेंट और principal, agent and principal, principal के बिहाफ पर जो है वो एजेंट काम करता है, और जो एजेंट के काम है उसके लिए उसका प्रिंसिपल जो है रिस्पॉन्सिबल होता है। एजेंट की रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं है, बशर्ते कि एजेंट ने जो जो उसको जितनी पावर्स दी गई हैं उन पावर्स का इस्तेमाल करते हुए जो है वो कॉन्ट्रैक्ट में एंटर हुआ है। तो अगर जो है फॉर एग्जांपल की जो है ए ने बी को अपना एजेंट अपॉइंट कर लिया, ए ने जो है वो बी को अपना एजेंट अपॉइंट कर लिया, और बी ने जो है वो कोई कॉन्ट्रैक्ट सी के साथ कर लिया, बी ने जो है वो कोई कॉन्ट्रैक्ट सी के साथ कर लिया, तो सी के साथ कर लिया, आ, उस केस में क्या है कि ये माना जाएगा कि यानी कि एक कॉन्ट्रैक्ट किया बी ने और सी ने, कॉन्ट्रैक्ट किसके बीच में हुआ, बी और सी के बीच में, बट बी जो है वो किसका एजेंट है, ए का एजेंट है। ए जो है वो पार्टी ऑफ कॉन्ट्रैक्ट नहीं है, बट फिर भी जो है वो एक्सेप्शन है इस प्राइवेटी ऑफ कॉन्ट्रैक्ट की। फॉर एग्जांपल कि मान लो बी ने जो है वो सी के साथ कॉन्ट्रैक्ट किया और बी ने कहा कि जी ये लो आप इतना सामान, इतना मटेरियल, और इसके बदले में इतने पैसे आप मुझे देंगे, बट जो है वो सी ने पैसे सामान तो ले लिया बट पैसे देने से मना कर दिया। अब पैसे देने से मना कर दिया तो जो उसका मालिक है, जो प्रिंसिपल है, वो सी के ऊपर केस फाइल कर सकता है कि जो आपको सामान दिया गया था और उसके बदले में इतने पैसे बनते हैं वो आप मुझे पे करें। तो contracts entered through an agent, उसमें जो है वो जो थर्ड पार्टी है वो थर्ड पार्टी यानी कि प्रिंसिपल जो है वो आ, केस फाइल कर सकता है। बेशक वो जो है उस Contract का हिस्सा नहीं है, वो स्ट्रेंजर टू द Contract है, बट उसके बिहाफ पर एजेंट ने Contract में एंट्री की है तो वो प्रिंसिपल भी जो है उस Contract के रिलेटेड केस फाइल किया कर सकता है, ठीक है। Then law relating to negotiable instruments, और नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट्स में के केस में भी जो है वो privity of contract का जो है वो एक्सेप्शन, एक्सेप्शंस एप्लीकेबल होती हैं कि यहाँ पर भी जो stranger stranger to the contract जो है वो एप्लीकेबल नहीं है। फॉर एग्जांपल कि ए का जो है वो किसी बैंक में अकाउंट है, ए का अकाउंट है बैंक में, और ए ने जो है वो एक हज़ार रुपये का चेक काट के जो है वो बी को दे दिया। मान लो एबीसी बैंक में ए का जो है एक्स वाई जेड किसी बैंक में, ए का एक्स वाई जेड किसी बैंक में अकाउंट है और ए ने उस एक्स वाई जेड बैंक का चेक काट के जो है वो बी को दे दिया। आ, खाता किसका है? ए का है बैंक में, और ए ने जो है वो चेक काट के दिया है बी को। अब बी और बैंक के बीच में कोई Contract नहीं है, बी और बी के बीच में जो है, बी और बैंक के बीच में कोई Contract नहीं है, बट फिर भी अगर बी जो है वो बैंक में जाता है, उस एक्स वाई जेड बैंक में जाता है और चेक को प्रेजेंट करता है, तो बैंक की ड्यूटी है कि उस चेक को जो है वो रीपेमेंट करेगी। चाहे चेक जितने भी अमाउंट का है, चाहे हज़ार रुपये का है, पाँच सौ रुपये का है, तो बैंक की ड्यूटी है कि वो एक हज़ार रुपये या पाँच सौ रुपये जो है वो उस पर्सन को पे करेगा। तो दैट मीन्स कि privity of contract है आ, का एक्सेप्शन है यहाँ पे, बैंक के बीच में और बी के बीच में कोई Contract नहीं हुआ, बट फिर भी बैंक की ड्यूटी है कि वो बी को पेमेंट करे, ठीक है। तो that is laws relating to negotiable instrument, वहाँ पर भी जो है ये privity of contract का डॉक्ट्राइन सिद्धांत जो है वो एप्लीकेबल नहीं होता। आज की वीडियो में इतना ही है। Okay, thank you.